दिखिए, बड़े दिनों से हम प्रयास कर रहे हैं कि जो हराना विधानसभा है, उसमें उसकी जो कार्य करने की हमारी सीमा है या जो जिस प्रकार से हम वहां कार्य कर रहे हैं, वो एक गौरोपूर्ण और गर्मा में विधानसभा के लिए उप्युक्त नहीं है क्योंकि आज जो विधानसभा की परिस्थिती है, उसमें नब्बे से ज़्यादा विधायक नहीं बैठ सकते हैं आने वाली जो स्थिती है परिसीमन के पस्चात, मैं समगता हूँ कि निश्चित तोर पर संक्या बढ़ने वाली है और उसको देखते हुए नए विधानसभा भवन के लिए मैंने आदनिये अमिशा जी को भी पत्तर लिखा था और आदनिये मुख्यमंत्री जी को भी पत्तर लिखा था और आज मुझे बड़ी खुशी है कि आदनिये मुख्यमंत्री जी ने भी उस बात को ठीक मानते हुए यहां की जरूरत को देखते हुए परिस्थिती को देखते हुए आदनिये अमिशा जी को पत्तर लिखा है और यह आगरे किया है कि यह जो विशय है इसके उपर तुरं है जो सभी जो हमारी जरूरते हैं उनको देखते हुए अच्छा विदान सवावाण बन सके तो इस परकार का प्रियास एक मेरी तरफ से शुरू किया है और मुझे पूरी आचा है मैंने आदनिये अमिशा जी को भी मिलने के लिए भी पत्तर लिखा है मुझे आचा है कि जल अप्रॉक्सिमेटली हमने दस हेकर जमीन की जो मांग की है क्योंकि उसके अंदर एक अच्छा विदान भावन जो है बन सकता है तो उसको मदे नजर रखते हुए हमने अपनी रिक्वेस्ट जो है उनको भेजी है और हमने ये भी लिखा है कि इसी विदान सवावावन के अपना रिवाद रहता है तो मुश्यासिक के बाद से अपना हक लेने के लिए क्या वो हमने की इसके बाद खत्म हो जाए गया है नहीं देखे खत्म ऐसा है कि जो हमारा कोई जो डिवीजन हुआ था जो पंजाब का और हर्याना अलग लग बने से सिक्स्टी फॉर्टी की र हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकोन को दबाए अगर आप यह वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन देवाद